नमस्कार, आप देख रहे हैं PRATHAM NYAY NEWS। अधिवक्ता संघ चुरहट के नवनिर्वाचित अध्यक्ष ने लगाए पूर्व अध्यक्ष, सचिव सहित अन्य पदाधिकारियों पर गंभीर आरोप। सीधी जिले के चुरहट अधिवक्ता संघ के पूर्व अध्यक्ष व पूर्व सचिव सहित समस्त पूर्व पदाधिकारियों पर वर्तमान नवनिर्वाचित अधिवक्ता संघ चुरहट के अध्यक्ष ने गंभीर रूप से आरोप लगाते हुए कहा है कि वर्तमान समय में 8 अप्रैल 2021 को अधिवक्ता संघ चुरहट की निर्वाचन प्रक्रिया संपन्न हुई, जिसमें नवनिर्वाचित पदाधिकारियों को अब तक पूर्व पदाधिकारियों के द्वारा प्रभार नहीं सौंपा गया है और न ही किसी प्रकार से कोई हिसाब किताब दिया जा रहा है। निर्वाचन प्रक्रिया के समय जो भी शुल्क के रूप में राशि ली गई थी, अब तक निर्वाचन अधिकारियों के द्वारा तथा अन्य पदाधिकारियों के द्वारा किसी भी प्रकार से उक्त राशि का और निर्वाचन प्रक्रिया से संबंधित दस्तावेज का कोई भी हिसाब नहीं दिया जा रहा है। कोरोना काल के समय में समस्त कार्यालय बंद रहने के कारण इंतजार किया गया कि शायद कोरोना काल समाप्त होने के बाद पूर्व अध्यक्ष तथा पूर्व सचिव समेत अन्य सभी पदाधिकारी अपने अपने पदभार वर्तमान नवनिर्वाचित पदाधिकारियों को सौंप देंगे और साथ ही पूरे कार्यकाल का विवरण अधिवक्ता संघ चुरहट को सौंप देंगे, परंतु अब तक किसी भी प्रकार से कोई भी संज्ञान पूर्व पदाधिकारियों के द्वारा नहीं लिया जा रहा है। वहीं वर्तमान नवनिर्वाचित अधिवक्ता संघ अध्यक्ष विनोद सिंह ने मीडिया को जानकारी देते हुए आगे यह भी बताया कि अधिवक्ता संघ चुरहट की ओर से नोटिस जारी कर हमारे द्वारा एक पक्षीय कार्यभार संभाला गया है और कार्य किया जा रहा है। उन्होंने आरोप लगाते हुए आगे यह भी कहा कि हमें तो नहीं लगता कि वह अपने अपने पदभार वर्तमान नवनिर्वाचित पदाधिकारियों को देना चाहते हैं। नवनिर्वाचित अध्यक्ष विनोद सिंह जी ने आरोप लगाते हुए यह भी कहा कि अधिवक्ता संघ चुरहट का न तो ऑडिट कराया गया है और न ही कोई खाता संचालित है। कोष का समस्त लेन देन कब कहां क्या खर्च हुआ है, कितना खर्च हुआ है तथा शेष रकम कहां जमा की गई है, इसका कुछ भी ब्यौरा नहीं दिया जाता है। ऐसा माना जाता है कि सब मुंहजुबानी ही हिसाब किताब रखा जाता रहा है।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम विनोद कुमार सिंह एडवोकेट है।
अच्छा।
मैं अधिवक्ता संघ चुरहट का निर्वाचित अध्यक्ष हूँ। पिछले 8 अप्रैल 2021 को निर्वाचन हुआ है, तब से मैं अध्यक्ष पद पर चुना गया हूँ और पूर्व के सचिव और अध्यक्ष के द्वारा आज तक प्रभार नहीं सौंपा गया हमको। सचिव को व्हाट्सएप के माध्यम से कुछ सूचियाँ सौंपी गई हैं, जिनका भौतिक सत्यापन अभी तक नहीं कराया गया। कैश के संबंध में आज तक किसी प्रकार का दस्तावेज़ सौंपा नहीं गया है और एक पक्षी रूप से मेरे द्वारा कार्य संचालन नोटिस के उपरांत प्रारंभ कर दिया गया है संघ का। और कोरोना अवधि के दरमियान इंतज़ार करता रहा कि हो सकता है कि कोरोना अवधि के बाद खुले तो ये लोग सब चार्ज प्रभार दें, लेकिन अभी तक कोई ऐसी बात सामने नहीं आई, ना देने के मूड में है। निर्वाचन अधिकारी महोदय जो राशि निर्वाचन प्रक्रिया के दरमियान बतौर फीस वसूले था, उसका भी कोई हिसाब किताब नहीं दिया गया आज तक, न प्रभार सौंपा गया है। कितना पैसा आया, कितना पैसा किस मद में कहाँ खर्च हुआ, उसका कोई हिसाब नहीं है। सब जवानी जमा खर्च है। पिछले तीन साल से पता ये चल रहा है कि अपने जेब में पूरा कैश डाल के घूम रहे थे अध्यक्ष सचिव। संघ का न कोई खाता संचालित हुआ है, न किसी प्रकार का कोई कैश जो ऑडिट होना चाहिए वो ऑडिट नहीं कराया गया है। भुगतान जो किए जाते हैं विधिवत, जिस तरह से आजकल भुगतानों के तरीके हैं, चेक से है, आरटीजीएस के माध्यम से, सब कैश के माध्यम से काम किया गया जाता रहा है। एक तरह से व्यापक भ्रष्टाचार व्याप्त है। तू चल मैं आया की प्रथा पर यहाँ अभी तक संघ में कार्य होता रहा, किसी प्रकार की पारदर्शिता नहीं रखी गई है। अब संघ यहाँ अधिवक्ता संघ चुरहट का चुनाव हुआ ना।